हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम देखेंगे CollBox CRM लॉगिन करने के बाद जो डैशबोर्ड ओपन होके हमारे सामने आता है उसमें क्या क्या फंक्शन है और उसका हम कैसे उपयोग कर सकते हैं। ये डैशबोर्ड है। यहाँ सबसे पहले टोटल और टुडे PTPDT हमें दिखाई देता है। PTPDT का फुल फॉर्म है प्रॉमिस टू पे डेट। तो कस्टमर पेमेंट करने के लिए जो भी हमें डेट देते हैं, पूरे महीने में हमने कितने PTP निकाले, करंट मंथ का डेटा आता है, तो उसका काउंट यहाँ जो ब्लैक में आपको दिखाई दे रहा है वो होता है। आज का जितना भी PTP हुआ है वो रेड में दिखाई देता है। उसके नीचे आप देखेंगे टोटल और टुडे PTP 1। एक PTP ब्रेक होने के बाद कस्टमर ने जितनी भी हमें रीस्केड्यूल PTP दी उसको हम PTP 1 बोलते हैं। सेम यहाँ पे भी वही है कि पूरे मंथ की जितनी भी हमने PTP निकाली है अभी तक वो इतनी काउंट है, और आज की जितनी भी रीस्केड्यूल PTP होंगी उसका काउंट यहाँ आ जाएगा। यहाँ आपको दिखता है टोटल ऑनलाइन पेमेंट का काउंट, इस मंथ कितने लोन नंबर पे आपने ऑनलाइन पेमेंट कलेक्ट किया है, और यहाँ आपको आज का collection दिखता है कि आज आपने कितने लोन नंबर्स पे ऑनलाइन पैसे कलेक्ट किए हैं। टोटल पेड, ये फिजिकल पेड का काउंट है जिसमें कैश, चेक और DDP तीनों आते हैं। ये जो आपको 5 नंबर दिखाई दे रहे हैं ये पूरे मंथ के काउंट है। फिजिकल collection 5 लोन नंबर पे हमने किए हैं और आज जितने लोन नंबर पे हम पैसे कलेक्ट करेंगे वो यहाँ पे काउंट आएगा। 5 लोन नंबर पे हमने फिजिकल पेड किए हैं, उसके टोटल collection कितने हैं वो यहाँ पे आएंगे। Paid collection means physical collection. Online payment collection, जो हमने ऑनलाइन पेमेंट collection किए हैं उस पेमेंट का काउंट यहाँ पे आएगा। हमारी कॉलर्स की कॉल कितनी पेंडिंग है वो यहाँ पे दिखाई देंगी। हमारी एग्जीक्यूटिव्स की विजिट कितनी पेंडिंग है वो यहाँ से हम देख सकते हैं। यहाँ पे आपको दिखाई देगा कोड ट्रेंड मैट्रिक्स। जो एनसी का आप लोग उपयोग करते हैं उस एनसी को हमने 4 कोड में डिवाइड किया है। NCT not contactable, SW switch off, NR not reachable, CR continuous ringing. तो यहां हम देख सकते हैं कि किस कोड में हमारे कितने केस अभी है। यहां केस का स्टेटस दिखता है, हमारे रिजॉल्व्ड केसेस कितने हैं, रोल बैक कितने हैं, फ्लो में कितने हैं। ऊपर आपको दिखता है प्रोडक्ट का फिल्टर। हम मल्टीपल प्रोडक्ट में काम करते हैं तो अगर जितना हमें डेटा दिख रहा है ये हमें सभी प्रोडक्ट का मिला के दिख रहा है। अगर हमें किसी भी पर्टिकुलर एक प्रोडक्ट का डेटा देखना है तो हम उसको सिलेक्ट करेंगे, तो यहाँ पे जो भी डेटा हमें दिख रहा था वो सारा चेंज हो जाएगा।
अभी मैंने फिर से ऑल पे लिया, देखिए पूरा डेटा चेंज हो गया। जितना भी हम डेटा देख रहे हैं यहाँ पे आपको सबके साथ में इस क्लास का फिल्टर मिल रहा है, तो अगर अलग अलग बकेट का भी आप देखना चाहते हो तो आप देख सकते हैं। स्टेटस मैट्रिक्स ये आपको दिखाएगा कि रिजॉल्व कितना परसेंट केस हुआ है, रोल बैक और फ्लो में कितना है। रिस्क बैंड में आप देख सकते हैं हाई रिस्क में कितने परसेंट केस है, मीडियम और लो के कितने हैं। उसके बाद यहाँ से हम रोल वाइज फिल्टर करके देख सकते हैं। सपोज अभी मैंने फिल कलेक्ट का फिल्टर लिया तो मुझे यहाँ दिख जाएगा कि किस फिल कलेक्टर के पास टोटल केस कितने एलोकेटेड है, उसमें से सॉल्व कितने हुए, कितने पेंडिंग है और कितनों को खुद उसने फिजिकल पेड किए हैं। यहाँ उसने अगर फिजिकल पेड किए हैं तो कितने अमाउंट collection किए हैं, कितनी फी कलेक्ट की है। फी में हम चेक बाउंस चार्ज और लेट पेमेंट चार्ज काउंट करते हैं। सीबीसी और LPC means cheque bounce charge और लेट पेमेंट चार्ज। यहाँ हमने अभी तक कितने लोन नंबर पे विजिट नहीं किए हैं, तो ये ऊपर आपको डेटा दिखाता है कि इस हफ्ते कितना किया है, पिछले हफ्ते कितना किया था, आज कितना किया है और इस पूरे महीने में अभी तक कितना किया है। यहाँ से आप बकेट वाइज भी फिल्टर ले सकते हैं। यहाँ आपको कॉलबैक का डेटा दिखाई देगा। CB means callback. सपोज दो दिन पहले आपने कस्टमर को कॉल किया था एज अ टेलीकॉलर, तो कस्टमर ने बोला कि आप मुझे दो दिन के बाद 27 तारीख को कॉल कीजिए या 25 तारीख को कॉल कीजिए। तो जैसे ही आप 25 तारीख को या 27 तारीख को जिस दिन कस्टमर ने कॉल बैक करने के लिए बोला था उस दिन जैसे ही सिस्टम लॉगिन करते हो तो आपको दिख जाएगा कि आज आपका एक कॉल बैक है। अगर मेरे आज 10 केस पे कॉल बैक होते हैं तो मुझे 10 का काउंट दिख जाएगा और उन 10 केस की पॉस का टोटल मुझे यहाँ दिख जाएगा कि ये मेरी हाई पॉस की केस है, लो पॉस की केस है, तो मुझे यहाँ पे पता लग जाएगा। शाम को उन 10 केस में से जितने केस पे मैंने कॉल करना छोड़ दिया या मिस कर दिया उसका काउंट मुझे यहाँ दिखाई देगा। उसके बाद आते हैं पीटीपी का मैट्रिक्स। तो यहाँ पे पीटीपीडीटी प्लस पीटीपी वन मिला के टोटल आएगा। यहाँ आपको पीटीपीडीटी और पीटीपी वन अलग अलग दिखा दिए हैं। पीटीपीडीटी और पीटीपी वन कितने हैं, उसमें से ब्रोकन कितने हुए और रीस्केड्यूल कितने हुए। रिसीप्ट कट रेशियो, इसमें आपको किस एग्जीक्यूटिव ने अभी तक कितने रिसीप्ट कट किए हैं इसका रेशियो यहाँ पे आपको दिखाई देगा। उसके बाद यहाँ आपका पॉस रेजोल्यूशन दिख रहा है कि किस डेट में कितना पॉस रिजॉल्व हुआ, आज कितना हुआ, इस पूरे महीने में कितना हुआ और पिछले हफ्ते में कितना हुआ, यहाँ से आप देख सकते हैं। रिकॉन का अलर्ट, इसमें हम देखेंगे कि स्केड्यूल कितने पेंडिंग है, रिकॉन कितने पेंडिंग है और पंच कितने पेंडिंग है। तो ये अभी हम देख रहे हैं ये डेटा डम्मी है, इसलिए 000 काउंट दिख रहा है।
एलोकेशन अलर्ट, इसमें हम देखेंगे कि अनअसाइन के कितने केस है, ऑटो असाइन के कितने केस है और नो सर्विस एरिया के कितने केस है। तो ऐसे करके यहाँ पे हमने अपनी एजेंसी का ओवरव्यू देख लिया। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी नेक्स्ट वीडियो देखें।